आज मैं बताने जारी हूं आपको मटन के पकोड़ी आप चिकन के पकोड़ी खाये होंगे एक पर मटन के बना के देखिए यह भी बहुत टेस्टी बनते इसके लिए मैं मटन ली 200 ग्राम उसको थोड़ी सी वनफोर थल्दी और यह लेसन के आठ पोतियां है 1 Sлоar है राइस फ्लार है थोड़ा सा कोटमीर है बारी कट करके रख लिए एक हरी मिर्च है 1 Sлоar गरं मसाला पॉर्डर वन टीस्पून नमक और इससे हटके भी हमको यह चीजों की जरूरत है बेसन है, वन कप, यह जितना चाहिए हमको मुतना लेंगे सुकी मिर्ची है, साथ, और यह पानी है, बॉयल करें थे, इसको हम सूप भी कह सकते हैं जब में घ्राइंड करूँगी, तो उसको में यह इस्तमाल करूँगी और बेसन को इसके साथ जब भीगा कर पकोड़े बनाएंगे तो भी हम यह पानी इस्तमाल करेंगे अब हम क्या करेंगे, यह जो सुकी मिर्ची है यह धनिया जीरा लेहसन यह तमाम चीजों को मिला कि इसका पेस्ट बना लेंगे तो चलिए पेस्ट बना के बथाती मैं आपको चलिए यह पेस्ट को हम गोश में आट कर देंगे अच्छी से मिक्स करके हाफ एना रखना है आप चाहे तो जाधा भी रख सकते देखिए पैन रखी में उसमें तेल डाल दी जब तक यह ओईल गरम है तक हम यह सब चीजें मिक्स कर लेंगे इसको मैरिनेट करें वे आदा घं अधनिया और मैं आपको हल्दी बना बताना भूल गई थी थोड़ी सी हल्दी डालेंगे एक 1-4 टी स्पून थोड़ा सा चाहवल का आठा 2 टेबल स्पून ली में बेसन डालेंगे अब इसको अच्छे से मिक्स करती जाएंगे अब इसकी कंसिस्टेंसी हमको जैसे चाहिए उतना रखेंगे हम अब देखिए बेसन की थोड़ी और ज़र्वत है हमको थोड़ा और बेसन आट करेंगे इसको हमको जीतने भी गोश्ट की बोटियां है उसको कोट करना है हमको वन कप ले थी में 3-4 कप इसको बस हो जाएंगा देखिए इतना सा बचाके रखते रहेंग थोड़ा सा इसको कोट हुआ है बस इतना ही हमको पतला रखना है तो चलिए ओईल गरम हो गया हम इसको एक एक करके डालेंगे और देखिए थोड़ी देर के बाद पलटा करना है, थोड़ा से light brownish color golden brown आ गया color देखिए इसका golden color आ गया अब इसको निकाल लेंगे अंदर से soft रहेंगे यह ऊपर से थोड़े crispy रहेंगे क्योंके हम चामबल कायाटा करें अगर आप जादा क्रिस्पीनेस नहीं चाहिए आपको तो चामल काराटा स्किप कर दीजे इसी तरह से हम दुसरा बैट भी डाल के फ्राइ कर लेंगे देखिए गोश के पकड़े रेडी हो गए एक बार बना कर देखिए और मुझे कमें सेक्शन में बताईए कि कैसे लगी अब बकरी दारी बकरीत के लिए ये बनाई हूं में आप जरूर बना के ट्राइ करिए अपना ख्याल रखिए खुश रहिए दौाओं में याद रखिए अल्ला हफिज